नमस्कार बच्चों, एक और नोटिफिकेशन आपके सामने रेलवे के द्वारा दे दिया गया है। वर्दी पाने के आपके कहीं ना कहीं इस साल आपके देख रहे हो साठ हजार आपके यूपीपी में है और वर्दी के लिए आपका ये भी आर, आरपीएफ में आपको अगर जवान बनना है और इंस्पेक्टर बनना है तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अभी समय काफी है, इसमें नोटिफिकेशन इसका निकाल दिया गया है कि पंद्रह चार से इसका एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएगा और चौदह पांच दो हजार चौबीस तक चलेगा। मतलब अप्रैल से, मार्च के बाद अप्रैल में इसका एप्लीकेशन स्टार्ट होगा। और इसे पहले ही आपको बता दिया गया है कि जो बच्चे तैयारी करना चाहते हैं वो अपनी तैयारी जारी रख सकते हैं। तो सब इंस्पेक्टर के जो पद हैं वो चार सौ बावन पद हैं और आपके अगर हम बात करें कांस्टेबल के तो बयालीस सौ छह पद हैं। ये ध्यान रखिएगा। आपके सब इंस्पेक्टर के लिए चाहिए आपका क्या, ग्रेजुएशन चाहिए, यहां पर दिया है कि ग्रेजुएट आपको होना चाहिए। और कांस्टेबल के लिए दसवीं पास या दसवीं के इक्विवेलेंट कोई भी पास के इक्विवेलेंट डिग्री है वो आपका चल जाएगा। इस Age Limit जो है आपकी अगर बात किया जाए तो 20 से 28 साल और 18 से 28 साल दिया है। अब इसमें छूट इंक्लूड है, जो रेलवे के द्वारा तीन साल की छूट दी गई है कोविड के कारण, वो इसमें इंक्लूडेड है, क्योंकि ये होता है 20 से 25 एसआई की एज जनरली, तो तीन साल का एज आपको इसमें इंक्लूड है। लिखा भी है कि this include a relaxation of three year in a age beyond the prescribed age limit as on one time में। और कब चाहिए आपको, एक सात दो हजार चौबीस तक आप 20 और 28 के बीच में होने चाहिए। कांस्टेबल के लिए भी 18 से 28 मांगा है, तो एकदम तैयार हो जाइए। आपका एग्जाम पैटर्न वही रेलवे वाला रहेगा, जीएस, रीजनिंग और मैथ्स, यही तीन पोर्शन आपके पूछे जाते हैं। तो एग्जाम पैटर्न वही रहेगा, उसका डिटेल सिलेबस, कितना पोर्शन किससे आएगा वो सब मैं अलग से आपको एक वीडियो में आपको बता दूंगा। हाँ, मेडिकल स्टैंडर्ड भी इसमें मांगता है, ये ध्यान रखिएगा। मेन होता है आंखों का स्टैंडर्ड, तो वो बी वन होना चाहिए आपका, ये ध्यान रखिएगा। मैंने ऑलरेडी एक मेडिकल स्टैंडर्ड रेलवे का वीडियो बना दिया, आप वहां से देख सकते हैं कि बी वन में क्या-क्या होना चाहिए। और जिनका भी ग्रेजुएशन पास नहीं है, चाहे टेंथ पास नहीं है, वो फॉर्म फिल नहीं कर सकते, मतलब अपीयरिंग कैंडिडेट फॉर्म फिल नहीं कर सकते, ये साफ-साफ यहां पर लिखा हुआ है। तो ये आपका एक शॉर्ट नोटिस जो है रेलवे के द्वारा जारी किया गया है। और फॉर्म की जो फीस होगी वो पहले भी बता दिया गया है। तो ये आपकी फॉर्म की जो फीस होगी यहां पर वो फॉर ऑल कैंडिडेट, ठीक है, आपका यहां पर दिया गया out of the fees 500 and amount of 400 shall be refund duly deduction bank charge and application on the appearing in the CBT. मतलब ओवरऑल 500 लिया जाएगा, फिर आपको 400 रुपया रिफंड कर दिया जाएगा जैसे आप सीबीटी में बैठते हो, ठीक है, तो वो चीजें हैं। यहाँ पर for candidate who belong to S C S T, ex serviceman, female, minorities, economic backward classes, इनका जो होगा this fees which ढाई सौ shall be refunded duly deduction bank charges, मतलब जो आपका ये पूरा है ढाई सौ लिया जा रहा है, फिर आपको ये रिफंड कर दिया जाएगा, मतलब जीरो कॉस्ट। तो ये सीबीटी मोड में आपका एग्जाम होगा। Only candidate who attend CBT will get a refund their examination fees mention above. मतलब जब आप सीबीटी में दाखिल होंगे, जब आप एग्जाम दोगे तभी आपका ये रिफंड होगा, अदरवाइज रिफंड नहीं होगा। बाकी इसकी डिटेल नोटिफिकेशन आपकी जल्द आ जाएगी। जैसे नोटिफिकेशन डेट आपका जब फॉर्म फिल अप स्टार्ट होगा 15 अप्रैल से, तब होगा। एक शॉर्ट नोटिस बता दिया गया है कि आप अपनी तैयारी जारी रख सकते हैं। जो एग्जाम पैटर्न इससे पहले भी RPF SI और कांस्टेबल में फॉलो होता था, जैसे पूछा जाता था वही फॉलो होगा। मैं डिटेल में एक वीडियो बना दूंगा। एज में आप लोगों को छूट मिली है 3 साल की, तो एकदम लग जाइए। आपका यहाँ पर यूपी कांस्टेबल भी है और आरपीएफ का कांस्टेबल भी है, तो इस बार वर्दी को छोड़ना नहीं है। इस बार अपने अपने शरीर में एक वर्दी जरूर लगाना है, ये ध्यान रखिएगा। तो इसी के साथ जो लोग एसआई की तैयारी करना चाहते हैं तो एसआई में भी भर सकते हैं। और अभी ये सुनने में भी आ रहा है कि यूपी की एसआई की भर्ती भी आने वाली है, तो इसी के साथ ये भी एसआई और आपके यूपी की एसआई दोनों की तैयारी आप कर सकते हैं। बाकी डिटेल वीडियो के साथ मैं जल्द ही मिलूंगा। तो इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूं। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, जबरदस्त रहिए।